अधे ला यार उन तेरे बरतनाच सारे मैग कर दूँगी यार हम दोनों तो पहले अच्छे दोस्ते थे ना हमने बॉन्डिंग बनानी की कोशिश की थे लेकिन वह नई बनी हमारी लडाई हो गई पीच में आँग कोई बात निया कुछ चीजें जो नॉमिनेशन से पहले कॉल्टेस्ट इन्च करते क्यूंकि तो दकलग दी यहार प्रभा बिल आउश ह्ट C आखी तो ब्वास के घर को टाटा कहना पड़ेगा और अपने घर को हाय- जाय कहना पड़ेगा बिग बॉस का मतलब हर हफते नॉमिनेशन होते हैं इस बार भी हुआ अब कंटेस्टेंस को शो में टिके रहने के लिए एक-एक कदम फूंक-फूंक का रखना होगा यानि कि आपके खिलाफ कभी कोई भी कदम चल दे आपको नहीं पता आपको बेबी-बेबी स्टेप नहीं लेने हैं आपको एक ऐसा स्टेप लेना है जिससे आप सेफ भी रहे और जिससे आप सामने वाले पर अटैक भी कर सकें तो यहां पर आपको बहुत दिमाग से खेलना बढ़ता है Big Boss का घर होता है Master Minds का घर जैसे की विकी जैन, बहुत दिमाग लगा कर खेलते हैं, मुन्नवर फरुकी, यह दोनों शक्स हैं जो बहुत दिमाग से खेलते हैं, बाकियों का तो दिख रहा है, जो वो कर रहे हैं, लेकिन यह दोनों ऐसे contestants हैं, जोने Big Boss भी highlight कर चुक और यह आपको बताने आये थे कि इस बार भी घर से बेगर होने के लिए कुछ नॉमिनेट हो चुके हैं, कुछ contestants के नॉमिनेशन का नाम सामने आ चुका है, और वो कौन है, चली आपको बता देते हैं, और क्या हुआ हुआ बढ़ कर दिये गए हैं, मतलब क्या प्रिक्रिया का कहने का मतलब यह है, कि भाई, तुम्हें दिल के कमने में रखा था, दिल तुम्हारे में दिखनी रहा, तुम्हें ऐसा लग रहे हैं, तुम्हें दिमाग के कमने में रखा और दिमाग तुम लोग लगानी रहे हो, दम में देखा, दम में तो लोग कह रहे हैं, कि हमें घ और उसके बाद आपको बता दे कि नॉमिनेशन राउंड हुआ यानि कि बीबी काफी शॉप जिसके ओनर रखे गए नील क्योंकि वो हर आप कह सकते हैं कि हर वीक के लिए इलिमिनेट हो चुके हैं पूरे सीजन के लिए उनको इलिमिनेट किया जैसे कि राउंड हुआ था पि बिसिकली एक-एक बंदा आएगा उसकी कॉफी बनेगी अहरे कंटेस्टेंज की तो वह आम पे जाकर खड़ा हो जाएगा तो जस इनसान को मिलब जस कंटेस्टेंज को यहां पे जो खड़ा है उसको नॉमिनेट करना है उसके मूँपर ऐसे कॉफी माननी होगी ठीक है और एक-एक करके सब आए और बहुत ही अच्छा यहां पर देखने को ला बहुत लड़ाई और सबसे हरानी वाली बात तो यह हुई बताएंगे क्या क्या हुआ कैसे वक्त बदला कैसे जजबात बदले कैसे सब कुछ बदल गया एक दूसरे के लिए मतलब जो दोस्ते उन्हों उन्हें भी नॉमिनेट करनी हैं के लिए वो आगया है और कॉफी मारी चलिए इस पर बात करते हैं लेकिन बता दे कि बदल बात सारे उनके फैन्स उनसे जुड़े हुएं तो यह दो नाम हैं अंकिता पिछले नॉमिनेशन्स में नॉमिनेट हो चुकि हर बाल उनका नाम न पॉप तक कोई भी फसाद नहीं पाया हाना कि इस बार वो जोर नहीं चला और उल्टा हो गया मतलब अग्जिता जो हमेशा से नॉमिनेट होती हुए आ रही थी वो इस बार नॉमिनेट नहीं हुई और मुनवर्ध जो हमेशा से बच्चते हुए आ रहे थे वो अब फस हैं मतलब इस बार उनका जो दिमाग था वो शायद नहीं चला आपको बता देते हैं कि बिग बॉस में कौन-कौन इस बार घर से बे-घर होने के लिए नॉमिनेट हुआ है इसमें नील भट जो हमेशा के लिए मुनवर फारुकी का नाम आया नुराग डोभाल का नाम आया वि यहां पर आपको बताया कि नॉमिनेशन स्पेशल हुआ और उसमें सब ने जो नहीं पसंद उन्होंने उनका नाम लिया और यह सब लोग नॉमिनेटेड हुए लेकिन यहां पर जो बात सबसे दारा ट्रिगर की जब यहां पर सीन चल रहा था खानजादी को डान पड़ रह तो जब मनारा सपोर्ट करने आती है तो दिखते है कि हां मुझे तुम्हारी वाइबस अच्छी लग रही है उस दिन भी जब बैट पर लेटे हुए थे तो मनारा और खानजादी जो एक डूसरे को ऐसे उल्टा सिदा बोलती थी एक बार वो दोनों बैट पर सो रहे थे ज जो वो है खानजादी है वो कहती है कि यार जब तक तुम थी मनारा तुम ते मुझे अच्छा लग रहा था लेकिन पॉइंट मुनवर आया तो मुझे वो चीज अच्छी नहीं लगी कि मतलब हमने तो हाथ पकड़ा भी नहीं था और उसने वो क्यों बोला तो अब मुझे अच्छी वाइब तो वो उटके चली जाती है वो एक अलग इंसिडेंट ता लेकिन यहां बात है कि आप पता है जब खानजादी को यहां खड़ा किया कि कौन को उन्हें नॉमिनेट करना चौता है तो मनारा है मनारा वो मनारा जो उनके साथ जिनोंने हग किया था उनको ब वो भी खानजादी को करने क्योंकि 2-3 दिन पहले देखा गया था कि she was very nice to her और अब वो उसको ही नॉमिनेट करने आ गई है तो मनारा ने बोला अभी भी कौफी मेरे हाथ में है चीक है तुम इस घर में रहना चाहती हो यह नहीं तो मनारा का यहां पर पॉइंट होता है कि तुमने बोला था कि तुम घर में रहना नहीं चाहती हो तो मैं उस वज़ह से तुम्हें नॉमिनेट करने आई हूं कि तुमने बोला है कि तुम्हें घर में नहीं रहना बिग बास मुझे घर जाना है तो उस वज़ह से शायद मुझे लगा क्लियर करना शहिये ताब तो व पर अब फिर लड़ाई होती हुई दिखेगी मनारा और खानजादी के बीच में जो कि देखना होगा कि मनारा पहले आती हैं खानजादी के पास उनको बातों में उलजाती हैं और उसके बाद उनको ही नॉमिनेट करने चलिए ऐसा और बात हुआ है कि आप सामने से कुछ और पीछे से कुछ और फिलाल आपको क्या लगता है कि इस बार घर से नॉमिनेट कौन होगा क्योंकि इस बार नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट है नील भाट, पुन्दवर फारुकी अनुराग, डोभाल, विकी जैन, खानजादी, अभिशेक कुमार, सना रहीज खान, अरुष् तो क्या रखता है इस बार घर से बेघर कोन होगा, किसे कम वोट्स मिलेंगी, इस पर आपका क्या कहना है वो हमें कमेट करके बतार, तब आमिसे और जानकारी के लिए मार्शोनल नियूस्बॉक के साथ जुड़े रहें